क्या आपको पता है?
नहीं।
तो चलिए मैं बताता हूँ आपको, इस मुन्ना भाई को तो कुछ नहीं पता। दोस्तों आप हमारे चैनल पर आए हैं तो मैं बताता हूँ आपको आज किसके बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Motorola G five one five G phone के बारे में। जी हाँ, Motorola G five one five G phone के बारे में। दोस्तों इसका प्राइस है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel R D Texa fun में। दोस्तों आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बगल में वो घंटी है उसको भी दबा दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों चलिए इसके बाद इसके फीचर और स्पेसिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो चलिए इसके स्टोरेज के बारे में बात करते हैं। तो इसमें दो तरह के वेरिएंट आते हैं, four G B RAM sixty four G B storage के साथ में और eight G B RAM one hundred twenty eight G B storage के साथ में। दोस्तों इसके वॉल्यूम बटन के साथ में नीचे जो पावर का बटन दिया हुआ है वो फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ में दिया गया है। बात करें अगर इसके डिस्प्ले की तो इसका डिस्प्ले साइज है six point eight zero inch, साथ ही refresh rate one hundred twenty hertz refresh rate के साथ में है। रिफ्रेश रेट थ्री टाइप के होते हैं, सिक्सटी, नाइन्टी और वन हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज। दोस्तों इसमें वन हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है जो कि फुल एच डी वीडियो भी सपोर्ट करेगा और गेमिंग भी चलेगा, लेकिन गेमिंग उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देने वाला है। बाकी वो रिव्यू में मैं बता दूंगा आपको कैसा इसका गेमिंग का परफॉर्मेंस है। बात करते हैं इसके कैमरे के बारे में। तो इसका जो कैमरा सेटअप है वो ट्रिपल कैमरा सेटअप आता है, fifty megapixel plus eight megapixel plus two megapixel. Fifty megapixel इसका प्राइमरी कैमरा है और वाइड एंगल कैमरा है जो ज़्यादा बड़ी फ़ोटो को कैप्चर कर सकता है। बात कर लेते हैं इसके फ्रंट कैमरे की, तो वो है thirty megapixel ultra wide angle के साथ में। अल्ट्रा वाइड एंगल मतलब ज़्यादा बड़ी सेल्फी और ज़्यादा कैप्चर कर सकते हो आप। दोस्तों बात करते हैं इसके नेटवर्क और कनेक्टिविटी के बारे में। दोस्तों ये सिंगल फाइव जी सपोर्ट वाला फ़ोन है। इसमें आप सिंगल फाइव जी चला सकते हैं, बाकी आप फोर जी जैसे यूज़ करते हैं नॉर्मली वैसे फोर जी यूज़ कर सकते हैं। इसमें जो प्रोसेसर यूज़ किया गया है Qualcomm Snapdragon four hundred four hundred eighty plus और एट एन एम और O S Android eleven octa core पे आधारित है। दोस्तों Android eleven के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो इलेवन Android का फीचर ये है कि आप क्विक नोटिफिकेशन और बबल और screen recorder, built in screen recorder इसमें दिया गया है। दोस्तों बबल मतलब अगर आप अपने फ़ोन में गेम खेल रहे हैं, मूवी देख रहे हैं, तो आपको उस काम को छोड़े बिना आप क्विक नोटिफिकेशन देख सकते हैं। बिल्ड इन स्क्रीन रिकॉर्डर, आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, इसमें स्क्रीन रिकॉर्डर की बात की गई है। तो दोस्तों जो थोड़ा सा बात करते हैं एट एन एम और सेवन एन एम, ये कंपनियां जो बात करती रहती हैं हमारे प्रोसेसर में सेवन एन एम यूज़ हुआ है, एट एन एम यूज़ हुआ है, टेन एन एम यूज़ हुआ है। तो दोस्तों ये एन एम क्या होता है? एन एम वो होता है जो प्रोसेसर में ट्रांजिस्टर यूज होते हैं, उनके बीच की जो गैपिंग होती है वो नैनोमीटर में होती है। दोस्तों अगर ये नैनोमीटर जितना कम होगा, फोन प्रोसेसर की परफॉर्मेंस उतनी ही अच्छी होगी। दोस्तों जितना ये कम होता जाएगा प्रोसेसर की परफॉर्मेंस उतनी ही अच्छी होती जाएगी। उम्मीद करता हूँ नैनोमीटर आपको समझ में आया होगा। तो अगली बार से नैनोमीटर में कंफ्यूज नहीं होना है, आप समझ चुके हैं नैनोमीटर क्या होता है। बात करते हैं इसमें बैटरी की, तो इसमें जो बैटरी दी गई है वो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है और जो इसमें चार्जर दिया गया है वो ट्वेंटी वाट का चार्जर है और मोबाइल जो सपोर्ट करता है वो फिफ्टीन वाट को सपोर्ट करता है। जो इसमें चार्जिंग पोर्ट है वो टाइप सी है और जो इसमें ऑडियो जैक है वो three point five M M का ऑडियो जैक है। इसके पॉजिटिव पॉइंट के बारे में बात करते हैं तो वो है one twenty gigahertz display refresh rate, I P fifty two rating के साथ में है, नियर स्टॉक एंड्रॉयड और जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को सपोर्ट नहीं करेगा, मतलब आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। बात करते हैं इसके नेगेटिव पॉइंट की, तो average low light camera performance है, मतलब थोड़ा सा लाइट वगैरह फ्लैश वगैरह थोड़ा सा कम रहने वाला है। बल्कि एंड हैवी है, थोड़ा सा इसका वजन ज़्यादा है, मतलब वही करीब दो सौ आठ ग्राम इसका वजन है। गेमिंग परफॉर्मेंस not good, इसका गेमिंग परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं है। अगर आप सिर्फ कॉलिंग और मैसेजिंग, सोशल मीडिया यूज़ करने के लिए फ़ोन ले रहे हैं तो बेस्ट फ़ोन है। आपने इसके फीचर देखे, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बात कर लेते हैं इसकी पॉपुलैरिटी की और लोगों ने इसको कितना पसंद किया है। तो लोगों ने इसको फाइव फाइव स्टार में फोर पॉइंट फाइव स्टार की रेटिंग दी है। आपने इसके फीचर्स देखे, आपको कैसा ये फ़ोन लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप इसको फाइव स्टार में कितने रेटिंग देना चाहेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बगल में घंटी दी रखी है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।